नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Nameologybyneha channel में। यदि आज आप मेरे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और साथ ही साथ आप मुझे Instagram और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है और आप सभी अपने सवाल मुझसे Instagram पर पूछ सकते हैं। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ARUN नाम के लड़कों के बारे में, जिसकी रिक्वेस्ट सुभाष जैन जी ने की है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। इंडियन एस्ट्रोलॉजी को हमेशा से ही पूरी दुनिया में सटीक और सही माना जाता रहा है, इसलिए यहाँ नाम और राशि को बहुत महत्व दिया जाता है। वैसे तो कहा जाता है कि किसी भी नाम का कोई ना कोई अर्थ अवश्य होता है और व्यक्ति के नाम से उसका व्यक्तित्व जाना जा सकता है, इसीलिए आजकल लोग अपने बच्चों के नाम बड़े ही सोच समझ कर रखते हैं। वैसे तो बच्चों के नाम जन्म के समय पंडितों द्वारा उनकी कुंडली के अनुसार रखे जाते हैं, लेकिन एक नाम वो होता है जिससे बच्चे को पुकारा जाता है। ये नाम माता-पिता द्वारा बहुत ही सोच समझ कर रखा जाता है। हिन्दू धर्म में ज्योतिष का प्राचीन समय से ही बड़ा महत्व रहा है। ज्योतिष विद्या के द्वारा कोई भी मनुष्य अपने जीवन के बारे में आकलन लगा सकता है, फिर चाहे वह भूत, वर्तमान और भविष्य की घटनाओं के बारे में हो या व्यक्ति के स्वभाव और गुण के बारे में। आज के समय में प्रत्येक व्यक्ति अपने भविष्य मेंहोने वाली घटनाओं के बारे में जानना चाहता है। आपको बता दें कि राशिफल भविष्य जानने का बहुत ही अच्छा माध्यम है। राशिफल की सहायता से आप यह अनुमान लगा सकते हैं कि आने वाला नया साल आपके लिए कैसा रहने वाला है। आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जिन्हें अपने या किसी दूसरे के बारे में जानने की इच्छा ज़रूर होती होगी कि उस स्त्री या पुरुष का व्यक्तित्व व स्वभाव कैसा होगा। हमारे ज्योतिष में इससे संबंधित कई सारे उपाय बताए गए हैं, जिसे देखकर आप उस स्त्री या पुरुष के बारे में पता लगा सकते हैं कि वह व्यक्ति कैसा है, उसका स्वभाव कैसा है आदि। किसी भी इंसान के बारे में ये सारी बातें पता की जा सकती हैं उसके नाम के पहले अक्षर से। किसी व्यक्ति के जीवन में अक्षरों का बहुत प्रभाव पड़ता है। आइए ARUN नाम के बारे में जानें। ARUN नाम का मतलब। ARUN नाम बहुत सुंदर और आकर्षक माना जाता है। इतना ही नहीं, इसका मतलब भी बहुत अच्छा होता है। आपको बता दें कि ARUN नाम का अर्थ सूर्य और आवेशपूर्ण होता है। ARUN नाम रखने से आपका बच्चा भी इस नाम के मतलब की तरह व्यवहार करने लगता है। ARUN नाम रखने से पहले इसका अर्थ जानना ज़रूरी होता है, जैसे कि ARUN नाम का मतलब सूर्य और आवेशपूर्ण होता है और इस अर्थ का प्रभाव ARUN नाम के व्यक्ति के स्वभाव में भी दिखने लगता है। आपके द्वारा चुने जा रहे ARUN नाम का इंग्लिश में मतलब है पैशनेट और सन।
ARUN नाम की राशि। ARUN नाम की राशि मेष होती है। मंगल ग्रह मेष राशि का स्वामी माना जाता है। मेष राशि का आराध्य देव भगवान श्री गणेश जी को माना जाता है। ARUN नाम के लड़के रक्त की अशुद्धि से होने वाले रोगों, दांतों में समस्या, जल्दी गुस्सा आना, सिर दर्द आदि समस्याओं से ARUN नाम के लड़के पीड़ित रहते हैं। ARUN नाम के लड़के खाने पीने के भी बहुत शौकीन होते हैं और अक्सर इसी आदत की वजह से पेट की समस्याओं से पीड़ित रहते हैं। मेष राशि के ARUN नाम के लड़के नई पहल करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं और काम के इतने शौकीन होते हैं कि लंबे समय तक काम करके भी थकते नहीं हैं। ARUN नाम का शुभ अंक, जिनका नाम ARUN होता है उनका ग्रह स्वामी मंगल और लकी नंबर नौ होता है। इस अंक वाले लोग बेहतर सीखने वाले होते हैं। ऐसे लोगों का मन बेहद स्वतंत्र होता है और ये अपनी दुनिया में खोए रहते हैं। नौ अंक वाले लोग मुश्किलों का सामना हिम्मत और जज्बे से करते हैं। ARUN नाम के लोगों को हर नए काम की शुरुआत में काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, लेकिन अंत में ये सफलता प्राप्त कर लेते हैं। ARUN नाम के लोग साहसी होते हैं, लेकिन कभी-कभी अति साहस उनके लिए मुसीबत का कारण बन जाता है। इनमें नेतृत्व करने का गुण होता है और ARUN नाम के व्यक्ति अच्छे नेता बन सकते हैं। ARUN नाम वाले लोग दोस्ती और दुश्मनी पूरी ही शिद्दत के साथ निभाते हैं। ARUN नाम का व्यक्तित्व और व्यवहार। ARUN नाम के व्यक्ति की राशि मेष होती है और ये साहसी, आत्मविश्वासी, महत्वाकांक्षी और जिज्ञासु होते हैं। ARUN नाम के व्यक्ति को जोखिम उठाने में बिल्कुल भी डर महसूस नहीं होता है। मेष राशि वाले लोग नए काम की शुरुआत करने के लिए सबसे पहले तैयार रहते हैं। ARUN नाम वाले लोगों में खूब एनर्जी होती है और ये हर चैलेंज का पूरी हिम्मत से सामना करते हैं। इस नाम के लोग काफ़ी ज़िद्दी होते हैं, इनके लिए अपना अहम बहुत मायने रखता है। ARUN नाम के लोगों को अपने करियर से समझौता करना पसंद नहीं होता है। पैसों के मामले में भी ये किसी पर भरोसा नहीं करते। ARUN नाम वाले लोग अपने व्यक्तित्व के अनुसार जिद पर अड़े रह सकते हैं और किसी काम को करने से पीछे नहीं हटना इनका स्वभाव होता है। ARUN नाम के लोग दूसरों की मदद करते हैं और लालच कभी नहीं करना इनके व्यक्तित्व में शामिल होता है। ARUN नाम के लड़कों का शुभ रंग लाल, सफ़ेद और पीला रंग, शुभ दिन मंगलवार का दिन, शुभ पत्थर मूंगा अथवा गार्नेट रत्न लाभदायक और शुभ साबित होता है। तो दोस्तों, आपको मेरी बताई हुई जानकारी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको मेरे चैनल पर आने वाली नई वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। साथ ही आप मुझे Instagram और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है और आप सभी अपने सवाल मुझसे Instagram पर पूछ सकते हैं। यदि आप भी किसी नाम की वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप मुझे मेल कर सकते हैं या फिर Instagram पर मैसेज कर सकते हैं। धन्यवाद।